गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं आपकी worksheet number thirty one subject maths class eight हमारी डे ट्वेंटी एट जनवरी के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वर्कशीट में। हमें पढ़ना है एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन एंड आइडेंटिटीज़। हमें पता है कि देखो ये क्या होता है एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन और आइडेंटिटीज़, ये क्या होता है। देखो जो अरिथमेटिक है वो हमें हेल्प करता है किसी भी चीज़ की कोई भी प्रॉब्लम है नंबर से रिलेटेड, ठीक है, जो नंबर से कोई रिलेटेड आपको कोई क्वेश्चन दे दिया जाए, ठीक है, उसको सॉल्व करने में, उसको हल करने में मदद करता है, ठीक है। लेकिन कभी कभार हम, अ, हमें दिक्कत होती है, we face difficulty in solving the problems using arithmetic. In arithmetic से उन प्रॉब्लम को सॉल्व करने में कभी कभार दिक्कत होती है, तो हम क्या कर लेते हैं, we take help of X Y Z या फिर ए बी सी, ठीक है। हम इन वर्ड्स की आपने देखा होगा कभी कभार, अगर आपके जो बड़े, अ, वो हैं, मतलब ब्रदर है, सिस्टर है, या फिर आपने कहीं पे देखा होगा कि एक्स वाई जेड इस तरीके से के क्वेश्चंस आपको लिखे मिलते हैं, तो उनको हम यूज़ करके इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। जो ये ब्रांच है इसको हम क्या बोलते हैं, एल्जेब्रा बोलते हैं। क्या होता है एल्जेब्रा में, मतलब यहाँ पे ये एल्जेब्रा दो चीज़ों से बना होता है, वेरिएबल और क्या होता है, कांस्टेंट, ठीक है, वेरिएबल और कांस्टेंट। अभी अगर नीचे आपका होगा तो मैं आपको बताती हूँ ये क्या होते हैं। देखो सबसे पहले आप क्या करो, इस पैटर्न को ऑब्जर्व करो, ठीक है। Observe the pattern of first three terms and write next to. पहले को आप क्या करो, इनको ऑब्जर्व करो और फिर आपको नेक्स्ट टू भरनी है। देखो यहाँ पर एक ट्रायंगल है, यहाँ पे दो ट्रायंगल है, फिर तीन ट्रायंगल है, फिर चार ट्रायंगल है, फिर पाँच है। अब आपको पता लग रहा है कि कैसे हो रहा है, इसका मतलब अगले में कितने होंगे, अगले में छः ट्रायंगल होंगे, है ना, अगले में सिक्स होंगे, फिर कितने होंगे, फिर सेवन होंगे। कैसे पता लगा, आपने लॉजिक लगाया कि किस तरीके से वो इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो ये बहुत ही ईजी था, राइट। अब आपको क्या करना है, after watching these triangles, in triangles देखने के बाद आपको बताना है, please tell how many line segments are there in hundred term. जो हंड्रेड टर्म है उसमें कितनी लाइन सेगमेंट्स हैं, ठीक है। लाइन सेगमेंट्स क्या यहाँ पे कितनी है ट्रायंगल में, एक दो तीन है ना। हंड्रेड जो टर्म है उसमें कितनी होंगी, इसमें कितनी है, देखो इसमें कितनी है, इसमें थ्री थी, इसमें कितनी है, इसमें सिक्स है, फिर, फिर देखो फिर कितनी है, थ्री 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 नाइन है, फिर देखो ट्वेल्व टेबल चल, ये टेबल चल रही है ना, एटीन, फिर, फिर कितनी होगी हमारी, मतलब थ्री का मल्टीपल है, फर्स्ट टर्म में थ्री इंटू वन, सेकंड में थ्री इंटू टू, फिर थ्री इंटू थ्री। तो जो हंड्रेड टर्म है उसमें कितनी होंगी, उसमें होंगी थ्री इंटू हंड्रेड। कितना आंसर आ जाएगा आपका, थ्री हंड्रेड। उसमें कितनी सेगमेंट्स होंगी, थ्री हंड्रेड सेगमेंट्स होंगी, ठीक है। ये इसका आंसर हो गया three multiply hundred three hundred. अब आपको ट्राई करना है, we need three segments for one triangle. Let's try. हमें क्या, हमें थ्री चाहिए सेगमेंट्स, है ना, एक ट्रायंगल को बनाइए, मैं आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। टू ट्रायंगल्स को बनाने के लिए कितने चाहिए थे, सिक्स, ठीक है। नाइन ट्रायंगल्स बनाने के लिए कितने चाहिए थे ट्रायंगल्स, थ्री चाहिए थे। तो हमें क्या होना, three multiply number of triangles, three multiply number of triangles, को हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या निकल जाएगा हमारे पास? टोटल लाइन सेगमेंट्स ठीक है, आगे समझ, इसलिए थ्री इंटू टी टी क्या है हमारा? ट्रायंगल की जगह आपको टी की वैल्यू रखनी, कितने, कौन सा ट्रायंगल है, ठीक है, हंड्रेड ट्रायंगल है, वो आपको टी की प्लेस पे रखना है तो थ्री हंड्रेड हमारा आंसर हो गया। तो हमने यहाँ से देखा कि हमने यहाँ एक अल्फ़ाबेट यूज़ किया है टी, ठीक है, थ्री मल्टीप्लाई टी है, ठीक है, थ्री मल्टीप्लाई टी है, तो जो ये टी है ये हमने ट्रायंगल की प्लेस पे रखा है, ठीक है, तो जो ये टी है ये क्या है, वेरिएबल है, ठीक है, थ्री टी में ये is equal to three T है ना, ये भी क्या होता है मल्टीप्लाई में, थ्री टी क्या है बेटा, थ्री टी क्या है, एक वेरिएबल है, सॉरी जो टी है वो क्या है, एक वेरिएबल है, जो थ्री है वो एक कांस्टेंट है, जो नंबर है one two three four five ये सारे क्या है नंबर, मतलब कांस्टेंट है। कांस्टेंट क्या होंगे, जो चेंज नहीं हो सकते, कांस्टेंट क्या होंगे, जो चेंज नहीं हो सकते, जैसे फाइव फाइव ही रहेगा, सिक्स सिक्स ही रहेगा, हंड्रेड हंड्रेड ही रहेगा। लेकिन जो वेरिएबल है, वेरिएबल है, जैसे यहाँ पर है थ्री टी, तो इस टी की प्लेस पे मैं कुछ भी रख सकती हूँ। अगर मुझे हंड्रेड ट्रायंगल निकालना है, हंड्रेड ट्रायंगल का तो मैं टी की जगह हंड्रेड रखूंगी। अगर मुझे निकालना है कि मुझे फिफ्टी ट्रायंगल्स का निकालना है तो मैं टी की जगह फिफ्टी रखूंगी। मुझे ट्वेंटी ट्रायंगल्स निकालने हैं तो मैं टी की जगह ट्वेंटी रखूंगी। तो जो टी है ये बदल सकता है, जो बदल सकता है उसको हम बोलते हैं वेरिएबल, और जो नहीं बदल सकता उसको हम बोलते हैं कांस्टेंट, ठीक है, समझ में आ गया। जो वेरिएबल है वो चेंजिंग होता है और उसकी अलग अलग वैल्यूज हो, जा, हो, हो सकती है, ठीक है। टी की जगह आप one two three four hundred कुछ भी रख सकते हो। अब देखो, Rashid is going to Karol Bagh, he covers a distance from Anand Parvat to Karol Bagh. उसने क्या किया, वो जो रशीद है वो करोल बाग जा रहा है, तो उसने जो डिस्टेंस है कितनी दूरी कवर करी, उसने आनंद पर्वत से करोल बाग वो गया। उसने देखा अलग अलग चीज़ और अलग अलग सिचुएशन जर्नी के दौरान, ठीक है। तो वहाँ पे उसने देखे number of passengers, distance of journey देखा, फेयर ऑफ जर्नी, किराया कितना लग रहा है, क्या रिक्शा की स्पीड थी, कितने रिक्शा में व्हील्स थे, ठीक है, कितने ड्राइवर थे रिक्शा में, कितनी सीट्स थी रिक्शा में, ये सारी चीज़ें उसने ऑब्जर्व करी। तो पूरी जो ये अबव सिचुएशन है, जो ये आपको दे रखा है, सॉरी, जो ये आपको दे रखी है सारी चीज़ें, इन सिचुएशन को देखना है आपको। From the above situation we have obtain different quantities, some are changing and some are not changing. अलग अलग क्वांटिटीज हमें दिखी, कुछ चेंज हो रही हैं और कुछ नहीं चेंज हो रही हैं। तो चलिए let's know how quantities are changing in different situations. तो किस तरीके से जो ये क्वांटिटीज हैं चेंज हो रही हैं अलग अलग सिचुएशंस में, ये हमें देखना है। आपको क्या करना है, आंसर इन येस और नो। अगर वो चेंज हो रही है तो येस लिखो, नहीं चेंज हो रही है तो नो लिखो, ठीक है। वेरिएबल्स क्या है समझ में आ गया ना, are those which have different values, जिनकी अलग अलग वैल्यूज है। टी की जगह मैं कुछ भी रख सकती हूँ, एक्स की जगह मैं कुछ भी रख सकती हूँ। कॉन्स्टेंट क्या है, जिनकी फिक्स्ड वैल्यू होती है, ठीक है। अब इन क्वेश्चन का आंसर दो। Is the number of passengers changing, क्या जो नंबर ऑफ पैसेंजर्स है वो बदल रहे हैं? येस, नंबर ऑफ पैसेंजर्स तो कोई उतर रहा है कोई चढ़ रहा है, ठीक है, वो तो बदल रहे हैं, yes.
अगला है is the total distance of journey changing जो जर्नी का जो टोटल डिस्टेंस है वो चेंज हो रहा है। देखो इस पार्ट को ना, सेकंड पार्ट को मैं दो तरीके से देख सकती हूँ। अगर मैं ये सोचूं कि मुझे अपने घर से बस स्टैंड जाना है, ठीक है, अगर मुझे अपने घर से बस स्टैंड जाना है तो भाई अब मेरा घर और बस स्टैंड तो उतनी दूरी रहेंगी ना, वो बदल तो नहीं सकती, जितनी दूरी है उसकी उतनी दूरी रहेगी, ज़्यादा कम तो नहीं होती, वो डेली उतनी ही रहती है। तो इस हिसाब से तो जो टोटल डिस्टेंस है वो क्या होगा, चेंज नहीं होगा, नो, ठीक है, वो चेंज नहीं होगा। लेकिन अगर ये बोला जाए कि भाई अलग अलग पैसेंजर के लिए, किसी को कहीं रास्ते में कहीं किसी को स्टेशन पे उतरना है, रास्ते में किसी को मार्केट में उतरना है, किसी को बस स्टैंड तक जाना है, तब जो डिस्टेंस है क्या होगा, वो हर बंदे के लिए अपना अपना डिस्टेंस अलग होगा। मेरे लिए, मुझे तो बस स्टैंड जाना था तो मैं तो अपना डिस्टेंस काउंट करूंगी, लेकिन जो कोई किसी को रास्ते में कहीं और उतरना है वो तो सिर्फ अपना डिस्टेंस देखेगा, ठीक है। तो जो टोटल डिस्टेंस है जर्नी का, यहाँ पे नो आएगा। येस अगर कोई लिख रहा है तो वो इस कंटेक्स्ट में लिखेगा कि भाई जो वो अलग अलग पैसेंजर के लिए लिखेगा येस, ठीक है, अदरवाइज जो टोटल डिस्टेंस है वो उतना ही रहेगा। आप देखो, is the speed of rickshaw changing, speed change हो रही है रिक्शा की, हाँ स्पीड तो चेंज हो रही है, कहीं कभी ब्रेक लगाने पड़ते हैं, कभी स्लो करनी पड़ती है, कभी तेज़ करनी पड़ती है, तो yes speed of rickshaw is changing. Is the number of wheels changing, wheels change हो रहे हैं, नो व्हील्स तो चेंज नहीं हो रहे, जो टायर है रिक्शा में तीन है या चार है, दो है, वो तो उतने ही रहेंगे, दो तो खैर साइकिल में होते हैं, अब साइकिल में दो टायर हैं तो दो ही रहेंगे ना, गाड़ी में चार होते हैं तो चार ही रहेंगे, तो व्हील्स तो चेंज नहीं होंगे। Is the number of drivers changers changing, driver change होंगे नहीं, अगर मैं ड्राइव कर रही हूँ तो मैं ही कर रही हूँ, ठीक है, अगर रिक्शा कोई चला रहा है तो वही चला रहा है, अब सब अपनी अपनी चला रहे हैं रिक्शा, तो ये जो नंबर ऑफ ड्राइवर्स है ये भी चेंज नहीं हो रहा, ठीक है। Next is the number of seats changing, क्या नंबर ऑफ सीट्स बदल रही हैं? सीट्स भी उतनी रहेंगी जितना स्पेस होता है गाड़ी में, दो सीट्स आगे होती है, एक लंबी सीट्स पीछे होती है, जो वो तो नहीं चेंज होती है ना, तो वो भी क्या हो जाएगा, नो, ठीक है। अब समझ में आ गया आपको क्या होगा यहाँ पे। जो सेकंड क्वेश्चन है इसमें आप येस भी लिख सकते हो, मैं दोनों लिख देती हूँ, मैंने बता दिया ना आपको दोनों किस तरीके से आएंगे, तो इसमें येस नो जो भी आपको लिखना है वो लिख लें, लेकिन एग्जाम में एक ही लिख कर आओगे, क्योंकि दोनों लिख कर आओगे तो आंसर आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। अगर एग्जाम में ऐसे आपके पास मिले is the total distance of journey changing, total distance है जो वो बदल रहा है किसके कंटेक्स्ट में, चलो इसको हम येस कर लेते हैं, ठीक है। अगर आपको एक आप कंफ्यूज मैम एक बता दो तो हम इसको येस ही कर लेते हैं, ठीक है, इसको येस कर लेते हैं क्योंकि रिक्शा की बात हो रही है, तो रिक्शा में वो क्या होगा, कभी उसके लिए मतलब जो डिस्टेंस है बदलता जा रहा है उसके लिए, ठीक है, जे मतलब घटता जा रहा है, इस कंटेक्स्ट में हम इसको लेकर चलते हैं। तो एग्जाम में आ जाए तो आप इसको येस ही लेकर चलना, ठीक है। आपको तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगी ना, क्योंकि बच्चे फिर पूछते रहते हैं मैम एक बता दो, क्योंकि आप दो अगर दोनों लिख कर आओगे येस और नो तो जीरो मार्क्स है, क्योंकि येस नो तो उसने पूछा ये दोनों लिखोगे तो आपका आंसर पूरा गलत माना जाएगा, तो इसलिए आप येस लिख लेना, ठीक है, क्योंकि वो वेरी हो सकता है, जो मेरे लिए डिस्टेंस अलग है सबके लिए अलग अलग डिस्टेंस है, ठीक है, और जो रिक्शा वाला है उसके लिए भी डिस्टेंस अलग हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप येस लिख सकते हो। उसके बाद है Seventh question, put circle O around the variables. जो सर्कल ओ है, जो कि सेकंड क्वेश्चन के आपको सबके अलग अलग आंसर्स मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन को आप ये थोड़ा सा इनको और एक्सप्लेन करना चाहिए था, फॉर वन पर्सन, फॉर किसके लिए, रिक्शा वाले के लिए, किस चीज़ के लिए, ठीक है, इसलिए आप देखो, या फिर इसको इस चीज़ में भी आप सोच सकते हो कि मान लो कि मैं जो टोटल डिस्टेंस है, मैं जैसे रास्ते में जा रही हूँ तो मेरा डिस्टेंस घटता जा रहा है ना, मेरा डिस्टेंस घटता जा रहा है, तो उस चीज़ में भी आप इसको ले सकते हो, ठीक है, किसी भी चीज़ तरह से सोच सकते हो। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में वो उसको किस तरह से देगा कि भाई उसने किस तरह का पूछा है, थोड़ा इस क्वेश्चन को उसको डिटेल में देना चाहिए था। अगर वो पेपर में दे आपको कि भाई रिक्शा वाले के हिसाब से कितना होगा, या फिर जो टोटल डिस्टेंस मतलब घर से बस स्टैंड ऐसे कुछ दिया हो तो आप इसमें नो लिखोगे, वो चेंज नहीं होगा, ठीक है। लेकिन यह कुछ नहीं लिखा तो इससे चेंज हो सकता है भाई, ठीक है, आप येस लिख दो। क्वेश्चन नंबर सेवन है, put circle O around the variables and box around the constant terms from the terms below. आपको सर्कल लगाना है वेरिएबल्स पे, तो देखो वेरिएबल्स क्या होते हैं जो चेंज हो सकते हैं, तो एक्स वाई जेड है, ए बी सी है, वो वेरिएबल्स होंगे। तो जो ये है अल्फ़ाबेट्स, ये क्या है आपके वेरिएबल्स, तो वेरिएबल्स पे सर्कल लगाना है, ठीक है, वेरिएबल्स का है, ये वेरिएबल्स है, सर्कल लगा दो इन पे। उसके बाद कांस्टेंट है, कांस्टेंट पे आप बॉक्स लगाना है, कांस्टेंट पे बॉक्स लगाओ। फाइव क्या है, कांस्टेंट है, चेंज नहीं हो सकता, फाइव फाइव ही रहेगा। एटीन कांस्टेंट है, ठीक है, सेवन कांस्टेंट है, उसके बाद ट्वेंटी एट कांस्टेंट है, ठीक है। पता लग रहा है ना सर, ये देखो ये आपके क्या है, बॉक्स है, जो मैं टिक लगा रही हूँ वो बॉक्स है, बाकी सर्कल है, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन। तो सिर्फ आपको इतना पार्ट आज दिया हुआ था वर्कशीट में जो आपको सॉल्व करना था। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया। कोई भी डाउट है पूरी वर्कशीट में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Thank you and have a great day.